हाई स्टिदेंट्स प्रगति दिस साइड मेरे यूट्यूब चैनल सिम्लिफाइड मैट्स में आपका स्वागत है आज इस वीडियो में हम कुछ अलग से डिस्कुस करेंगे जो हम इतना पढ़ते हैं उसके जरुरत क्या है जाहे हम जॉब करें या ना करें फिर भी एजुकेशन इतनी इंपॉर्टेंट क्यों है सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बैल आइकन दबाएं हमारी लेडिस वीडियो के लिए हम बहुत से तरीकों से अपनी लाइफ को इंप्रूव कर सकते हैं अगर हम एजुकेटिड है सबसे पहले चीज़ एजुकेशन हमें इंडिपेंडेंट बनाता है छोटी-छोटी चीज़ों के लिए हमें किसी दूसरे पर डिपेंड होने की जरुरत नहीं पड़ती एक comfortable और stable life के लिए एजुकेशन इंप्रूटन्ट है equality के लिए एजुकेशन इंप्रूटन्ट है safety and security के लिए एजुकेशन इंप्रूटन्ट है it improves our standard of living it builds confidence अगर हमें किसी भी चीज़ की knowledge होगी तो obviously हमारा confidence बढ़ेगा education से हमें एक सही direction मिलती है चीज़ों को सही ढंक से समझने के लिए आपको एक स्टोरी बताती हूँ real स्टोरी है एक बार एक बच्चया around eight years का एक की ट्रे लेके गया किसी के घर पे देने के लिए ठीक है उसका जो डोर था उस पे लिखा हुआ था पुल में अब उससे पढ़ना नहीं आता था उसने बहुत जोर से धका मारा डोर नहीं खुला उसने ट्रे नीचे रखी फिर भी डोर नहीं खुला डोर बेल बहुत उपर थी बजा नहीं सकता था उसके पास एक ही ओप्शन था कि उसे डोर खोलना था उसने बहुत आवाज भी लगाई किसी ने सुना नहीं काफी टाइम हो गया आराउंड 10 तो 15 मिनिट्स कुछ तेर बार एक दूसरा बच्चा आया उसी की एज का 8-9 एर्स का स्कूल से आया था उसने आराम से आते ही डोर को खीचा और डोर खुल गया अब जो बच्चा एजुकेटिड नहीं था वो हैरान रह गया मैं तो इती दे से इती महनत कर रहा हूँ फिर भी मुझसे डोर नहीं खुला और इसने बड़े आराम से खोल दिया तुरंत उसे ओविसले थोड़ा तो बुरा लगा ना इसलिए एजुकेशन बहुत इंपोर्टन है अगर वो बच्चा थोड़ा भी पढ़ा लिखा होता बड़े आराम से डोर खोल के अंदर जा सकता था इतनी महनत करने की इतना वेट करने की जरुरत क्या थी चिल्जरन आर दो फ्यूचर ओफ आर नेशन उन्हें प्रोटेक्ट करने की जिम्मेदारी भी हमारी है हम अपनी लाइफ में इतने बीजी हैं कि खुद के लिए भी टाइम नहीं है लेकिन फिर भी थोड़ा टाइम निकाल कर अगर आपको कहीं भी ऐसे बच्चे दिखें जो स्कूल नहीं जा पा रहें किसे तरह से तो सबसे पहली कोशिश ही करें कि उनके पेरेंट्स को कन्वेंस करें कि एट लीस्ट उनके बच्चों को बेसिक एजुकेशन मिल पाए दाट इस तिल तेंथ स्टैंडर्ड बहुत से गोवर्मेंट स्कूल से आप वहाँ भीजिए बच्चों को अगर फिर भी नहीं हूपाता तो चलते फिरते ही सही पाँच, तस, पंदरा मिनट निकालके बच्चों को कुछ नया सिखाते जाईए कोई नया वर्ड, कोई नया सेंटेंस पढ़ना या लिखना सिखाईए अगर आप मन्त में चार से पाँच बार भी ऐसा कर ले अगर सभी एजुकेटिड परसन चार से पाँच बार भी ऐसा कर ले तो शायद हमारी कंट्री का लेटरिसी रेट इंक्रीज हो जाएगा तो आज एक प्रोमिस करें खुद से अपनी लाइफ को वेस्ट नहीं करेंगे और विद्यादान करते चलेंगे So start from where you are Use what you have Do what you can जै हिंद जै हिंद